क्या हार्दिक पांडिया और उनकी वाइफ नताशा स्टैनकोविक का होने वाला है डिवोस? पिछले कई दिनों से सोचल मीडिया पर हार्दिक और नताशा के सेपरेशन को लेकर ऐसी ही खबरे सामने आ रही हैं अचले रूमर्स तब शुरू हुए जब इनोटिस किया गया कि दोहजाट चौबिस के पूरे आईपेल सीजन में नताशा एक बार भी अपने पती हादिक पांडिया की टीम मुंबाई इंडियंस को चेर करने के लिए स्टेडियम नहीं गई और रूमर्स और भी ज्यादा स्ट्रॉंग तब हुए जब नताशा स्टैनकोविक ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल से अपने नाम के आगे से पांडिया सर नेम हटा दिया इनफाक्ट ऐसा भी बता जा रहा है कि दोनों ने डिवोस फाइल कर दिया है अब ऐसे में सवाल ये उड़ता है कि अगर हार्दिक पांडिया और नताशा का तलाक हो रहा है तो इसकी वजह क्या है क्या है इस थबर की पूरी सच्चाई आईए जानते हैं इस वीडियो में हेलो एवरिवान मैं हूँ नवमी और आप देख रहे हैं अनकाट हादिक पांडिया के लिए साल दो हासाच चौबिस का आई पील सीजन कुछ खास नहीं रहा और अब उनकी परसनल लाइफ को लेकर भी कई सारी खबरे सामने आ रही है बताया जा रहा है कि हार्दिक पांडिया और उनकी वाइफ नताशा स्टैन को विटका होने वाला है डिवोस और इतना ही नहीं ऐसा भी बताया जा रहा है कि हार्दिक पांडिया को अपनी ओवरॉल प्रॉपर्टी का 70 परसेंट हिस्सा अपनी वाइफ नताशा को देना लेकिन उनके separation से जुड़ी ये अफवाएं बहुत ही तेजी से social media पर viral हो रही है हादिक पांडया और नताशा social media पर काफी ज्यादा active रहते हैं लेकिन फरवरी के बाद से ये दोनों social media पर साथ नहीं दिखे हैं इन दोनों का जो last post साथ में हैं वो 14 फरवरी का है जबकि इसके बाद ये दोनों कुछ events में साथ दिखे थे लेकिन IPL के पूरे सीजन में एक बार भी नताशा को stadium में नहीं देखा गया और फिर नताशा ने अपने इंस्टा handle से पांडया सर ने भी remove कर दिया और सिर्फ इतना ही नहीं नताशा ने हार्दिक की pictures भी अपने Instagram से हटा दी है नताशा ने अपने इंस्टा पर हार्दिक के साथ सिर्फ एक ही photo अभी रखी है जिसमें उनके साथ उनका बेटा अगस्त्या भी है और इन ही सब कार्णों से ये खबरें और भी ज्यादा फैल रही है इन फैक्ट नताशा की बर्दे पर भी जो की चार मार्च को आता है हार्दिक पांडया ने अपनी वाइस के लिए एक भी social media post शेर नहीं किया और नताशा ने भी अपने बर्दे पर अकेले की फोटो ही शेर की है तो इन सब के चलते ही रूमर्स और भी ज्यादा स्ट्रॉंग होते गए हार्दिक और नताशा की लव स्टोरी की शुरुवात मुंबई में एक पार्टी के दौरान हुई थी पार्टी में इन दोनों की पहली बार मुलाकात हुई जिसके बाद दोनों दोस्त बन गए इसके बाद साल 2020 में 31 मे के दिन इन दोनों ने शादी कर ली जो की एक प्राइवेट सेरिमनी थी इसके बाद साल 2020 में ही 30 जिलाई के दिन इन दोनों के बेटे अगस्तिया का जन्म हुआ और फिर साल 2023 में इन दोनों ने राजस्थान में एक grand celebration के साथ हिंदु रीती रिवाज और Christian rituals के साथ शादी की थी और अब साल 2024 में दोनों के separation की खबर सामने आई है और रिपोर्ट की मुताबिक अगर ये तलाक हो गया तो हार्दिक पांड्या को अपनी property का 70% हिस्सा अपनी wife नताशा को देना होगा और अब इसको लेकर उनके fans कई सारे post भी share कर रहे हैं लोगों की कई सारे mixed reactions देखने को मिल रहे हैं और कई लोग नताशा को as a gold digger भी label कर रहे हैं अगर बात करें हार्दिक पांड्या की कमाई की तो इस समय हार्दिक पांड्या IPL टीम Mumbai Indians का हिस्सा है और उन्हें टीम की ओर से as a fees 15 करोर रुपीज मिलते हैं Mumbai Indians से पहले हार्दिक गुजरा Titans का हिस्सा थे वहां भी उनकी fees इसके around ही थी इसके अलावा उन्हें Indian cricket team की तरफ से भी match fees मिलती है और अलग-अलग brand के endorsement के थूप भी उनकी कमाई करोरों में हो जाती है अब अगर बात करें हार्दिक पांडिया के past relationships की तो नताशा से पहले कॉलकता की model लीशा शर्मा को हार्दिक पांडिया ने साल 2016 में डेट किया था उसके बाद साल 2018 में Big Boss 7 की fame एली एवराम और हार्दिक के अफैर की खबरे सामने आई थी और इसके अलावा उर्वशी रोतेला के साथ भी हार्दिक का नाम कई बार जोड़ा गया है वेलब हार्दिक पांडिया और नताशा की रिष्टे से जुड़ी ये खबर कितनी सच है ये तब ही confirm होगा जब हार्दिक पांडिया या उनकी वाइफ नताशा की तरफ से इसको लेकर कोई official statement सामने आएगा लेकिन हाँ जितने भी चीज़े इन दोनों के रिष्टे को लेक statement या confirmation नहीं आता है तब तक इसको लेकर कुछ कहां नहीं जा सकता लेकिन इस rumors को लेकर आपका क्या कहना है यह हमें comments में जरूर बताइएगा और ऐसी ही latest and updated videos के लिए देखते रहें अंकुट